हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल मेरे इस वीडियो की टाइटल से आपको पता चल गया होगा मैं आज क्या दिखने बाला हूँ आप भी आपका आउट्डूर टैंक को इस तरह का एक एलिवेटेट आउट्डूर टैंक में बदल सकते हो को बहुत ही आसन तरीक से क्या सबस्साब जाल में से एलिवेटे बदिए आपको आपको एलिवेटेशब अधियों कर दोकाुम यह । अमारबे कर दो । क्यानल में आपको बहां हो और एंदानल में की चैनल ôgaline कि अर शल सेख़धे दिले कैने दिल. कि अर स्केल खबसको हम दयाने फंटी है इस एकोडियम का बेस है इसको में एक आइरन स्ट्रक्चर के उपर बिठाया है आप प्लास्टिक के टब भी उज़ कर सकते हैं प्लास्टिक के टब के उपर भी एकोडियम को बिठा सकते हैं आप एकोडियम के अंदर से हवा निकलने के लिए आप एक पाइप यूज़ कर सकते हो उसमें से पानी अंदर घर सकते हो आप एक वैकूम क्लीनर भी यूज़ कर सकते हो लेकिन मैं इस तरीका को अपनाने के लिए नहीं बोलूँगा क्योंकि वैकूम क्लीनर के अंदर पाने भी कुछ सकता है तो इसको एवाइट कीजिए सबसे अच्छा तरीका है आप एक एमटी पाइप लेके इसके अंदर कुछाई और मुह से हवा को बाहर कीचिए देखिएगा जो वाटर लेट है वो थोड़ा तरह करके इंक्रीज हो जाएगा कि इस तरह के एलिवेटेट आउटर टैंक देखिने में बहुत बड़िया लगता है तो आप एक परमाइंट स्ट्रक्चर भी कर सकते हैं मैं आपको एक आईडिया दिया आप आउट्टो टैंक को और भी कितना ब्यूटिफुल कर सकते हैं यह सब एक आईडिया था तो आप इस आईडिया को और भी बहतरीन तरीके से अपना सकते हो अगर इस वीडियो आपको अच्छा लगा तो जरूर लाइक कीजिए शेयर कीजिए और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए आपको यूर्वाज बहैं आपको इस जरीके ज़रो हो बहाँ मेरे रहाइक तो आपको ऑडियो हो यूर सब्सकते हम कर देंद़но मैं प्र 我 झा दुआ के दूग कर DAVID झाल